खासकर जब यह विविन ने देशों में कानूनी रूप से पूर्ण है अमेरिका भारत नाइजीरिया इंडोनेशा सहीद अन्य देश इसलिए जालाई उस्टायल के साथ संकोच करने का कोई कारण नहीं है देखिए सबसे पहले तो इंटरनेशनल कोई भी कंपनी जब साथ ही बोलते बाहर किये विदेश की लेकिन वह इंडिया से रन कर रही होती है कही न कहीं जाके वह आगे दगा दे जाती ही दोका दे जाती है लेकिन यह रियल कंपनी है जो कि out of country से वहां की गौर्णमेंट रिलीजी नहीं करती है बिना किसी कंपनी का रिजन जाने की वो करना क्या चाह रहे हैं उसके बाद ही उनको approval मिलती है उसके बाद ही उनका सारे document summit होते हैं उसके बाद ही वो आगे कि किसी भी देश में जाने का हक रखते हैं और बहुत सारी ऐसी real company है यदि आप लोग देखते होंगे टेलिग्राम में यह बहुत सारी बाहर की investment company के लोग आपको हेलो करते होंगे आपको investment करने का बताते होंगे कि इतना percent इतने दिन में इतना percent वो सब real company होती है ऐसा नहीं कि fake company वो आज से कही साल पहले भी चल रही थी आज भी चल रही है इस चीज को हमने काफी बार verify किया तो जो बाहर की जो genuine company भाहर की चलेंगी वो real concept आज भी चल रहे है लेकिन जो काफी ऐसी company जो duplicate या फर्जी तरीके से बनाई जाती वो सिर्फ इंडिया में चलती और कुछ दिन बाद उनका इस नामों निशान नहीं होता है फिर इनोंने का है कि जा समुदा है जिसमें 13 million से अधिक सदस से हैं यह बड़ा data है जिसमें basic website से प्रतिवन होने की चमता है और इसे जारके प्रवंदन द्वारा बरवात करना संभव नहीं होगा तो कहीं नहीं कहीं इतनी बड़ी का द्वारा हम आसा करते हैं कि जल्द ही हम लंबी अवदी के लिए बड़ी आया प्राप्त करने में सक्षम होंगे जो विरासत में मिल सकती है और भगवान की इक्षा है यह एक उम्मीद से ज्यादा आये होगी जो हमारे जीवन की गुडवत्ता को हमेशा के लिए बदल द रहेगा कभी यहाँ पर कोई भी ऊपर नहीं होगी क्योंकि चारों सेक्टर हमें से लाइफटाइम चलने वाले आपकी कमपनी जो है इसने सारा मैनेजबेंट उस तरीके से कर रखा है कि आपको स्टेब बाइस सारी चीजे जो होते हुए दिखने वाली है इसके अलावा यह नहीं पर देखें इन्होंने का है कि हम आपको यूए से शेयर बाजार में लिस्टिंग के बारे में और अपडेट भेजेंगे और हम फॉलॉप भी करेंगे और आपको सुचित करेंगे स्टाक मार्केट में लिस्टिंग से पहले जालाइफ स्टाइल एफेस वन एफेस का एक हिस्सा खरीदने के लिए कंपनी खुदी तैयार है एफेस का नियून राइबैंट मुली यूरो एक होगा अफेस टू का न्यून राइबैंट मूली यूरो 2 हर कोई कंपनी के सूची बद्ध होने से पहले अपने कुछ MS1 और S2 को बेचने पेश्क सकरने के लिए पा पूरी तरह से कंपनी के विवेक पर इस आधार पर निर्धालित किया जाएगा कि इस कालिक्रम पर अच्छा पैसा कमाने के लिए सभी को अपने एफएज वन और एफएज टू को बेचने का अउसर देना क्या उचित है ठीक है तो यहाँ पर देखिए कंपनी इसलिए कर रही कि आप काफी लोग जो है वो अभी तक यह देखना चाहर है कि पैमेंट नहीं आ रही कैसे नहीं आ रही है जो भी आ है आप लोग को इसको लेके कुछ आमाउंट विड्रॉल करके देखना है यह सुविधा के लिजी आपकी बेनिफिट के लिए आपको यकिन दिलाने के लिए आपकी मदद के लिए तो इस परपर से कंपनी इस में इस प्रोग्राम को लेके आई है और यहाँ पर वाकई में यह बाइबेक प्रोग्राम जोगा यहां से आपको इंकम जरूर मिलने हो लिए और अच्छे दिन के लिए काम ना करतें बाकी में आपको इस पर लेया कि कुछ दिखाना चाहूंगा तो